सो, मैंने अभी एक यूट्यूब वीडियो पे कमेंट किया था, कुछ Dc फैंडम से रिलेटेड वीडियो थी वो, और उसके नीचे मैंने मतलब कोई भी कमेंट किया तो उसके नीचे एकदम से कमेंट आया hashtag anti indian super hero. मतलब मैं ज़्यादा न्यूज़ व्यूज़ नहीं देखता, बल्कि कभी हमने वो चैनल लगाया भी नहीं है न्यूज़ चैनल। तो Zee news पे मुझे जब मैंने इसके बारे में थोड़ी रिसर्च की तो पता चला Zee news पे Sudhir choudhary का जो एक DNA शो आता है उसमें anti indian super hero, hashtag anti indian super hero, superman sorry, ऐसे करके दिखाया गया। 19 मिनट का पूरा वो था। फिर मैंने वो देखा तो मुझे दो चीज़ें अजीब लगी। एक तो उस शो में ये नहीं बताया गया कि सुपरमैन Injustice में एक सुपर विलन था, मतलब वो कुछ ज़्यादा अच्छा कैरेक्टर नहीं था Injustice, मतलब जस्टिस का अपोजिट, हाँ? जस्टिस लीग का बिल्कुल अपोजिट Injustice, बट उसमें ऐसा कुछ नहीं दिखाया गया DNA के शो में। और Dc से भी मुझे एक दिक्कत है। सो ये हुआ कैसे, ये विवाद कैसे हुआ, ये मैं आपको बताता हूँ। DNA में जो Injustice movie आई थी तो उसके बारे में एक, एक छोटी सी बस एक जगह लिखा गया था Disputed Kashmir, मतलब विवादी कश्मीर। तो उस पे पूरा का पूरा मतलब ऐसे दिखा दिया कि भाई ये anti indian superman है। हाँ, सो ऐसा कुछ नहीं है, मतलब Dc वालों को देखना चाहिए। और ये एक जैसे व्हाट if की सीरीज आई थी वैसे ही करके एक किसी और मल्टीवर्स में, किसी और यूनिवर्स में हुआ है ये, ना कि मेन टाइमलाइन में। तो हाँ, ऐसा भी बोल सकते हैं Dc वाले अगर कुछ ज़्यादा आगे बढ़ा तो कि ये मल्टीवर्स में कहीं हुआ था और वहाँ ज़्यादा डिस्प्यूटेड था, इसलिए डिस्प्यूटेड बोल दिया। और अब अमेरिकन कल्चर तो है नहीं यहाँ पे, हाँ, तो इंडिया को जो भी मतलब अमेरिकन मूवी है Injustice जिसमें ऐसा दिखाया गया है, सो उसमें ऐसे नहीं करना चाहिए था कि भाई सुपरमैन को anti indian superman ऐसे कुछ किया है, तो इंडिया में भी ये नहीं होना चाहिए। बट Dc वालों को भी तो देखना चाहिए ना कि भाई आप मूवी बना रहे हो तो उसमें किसी कल्चर के लिए किसी भी कल्चर को ऐसे मना मत करो कि भाई हट तू, तू भी कोई कल्चर है, मतलब उसकी बेइज्जती ना करो। और Dc मार्वल की तरह नहीं है, मतलब उसकी जो कुछ मूवीज भी आई है वो hindi में डब नहीं हुई। और अगर ऐसा कुछ होता, मतलब वो इंडिया से ऐसा कुछ नहीं करते जैसे Dc में दिखा दिया डी, ये Injustice movie में, तो शायद मार्वल की तरह ही Dc का भी क्रेज कुछ नेक्स्ट लेवल में होता है। क्रेज है, बहुत क्रेज है, मतलब कई लोग Dc की मूवी देखते हैं जिनमें से एक मैं भी हूँ। बट इंडिया में जो है, वो लोग इंडिया के लिए ज़्यादा वो रिस्पेक्टेड हैं कि भाई इंडिया उन्हें ज़्यादा इम्पोर्टेंट है किसी सुपर हीरो से। सो, आप ठीक है आप सुपरमैन को हेट नहीं कर सकते लेकिन इससे आप मूवी को हेट कर सकते हो Injustice movie को हेट कर सकते हो क्योंकि उसमें ऐसा दिखाया है। सुपरमैन को नहीं। सुपरमैन एक अच्छा कैरेक्टर है एक सही स्टोरी आर्क है उसकी पूरी की पूरी। और वो कैरेक्टर अगर किसी को भी पसंद है तो उसके कमेंट के नीचे आप हैशटैग ये anti indian superman ऐसा कुछ नहीं लिख सकते। आपको भी थोड़ा बहुत समझना चाहिए कि भाई क्या है मूवी में। और Sudhir choudhary साहब ने अगर अच्छे से क्लियर कर दिया होता तो इतना कुछ नहीं होता। बट अब Dc वालों की भी गलती है, ना ना कि सिर्फ़ DNA की। हाँ कि भाई अच्छे से दिखाते। हाँ इंडिया के बारे में कुछ ना बुरा कहते। और उसमें क्या हुआ था, सुपरमैन ने शिप्स विल्स मिलिट्री विलिट्री को धूल चटा दी थी, शिप तोड़ दी थी, ये सब कर दिया था, जेट्स तोड़ दिए थे। और उसे एक नॉन मिलिट्री फोर्स की जगह ऐसे मतलब उसे मिलिट्री का उस पर कोई कंट्रोल ही नहीं है, ये खुद ही सिद्ध कर दिया तो खुद ही बता दिया था। और वो मूवी भी कुछ ज़्यादा ही मतलब ऐसे नहीं थी कि भी उसे सीरियसली लेना चाहिए, वो कोई किसी और टाइमलाइन में थी और वो सुपरमैन हमारा सुपरमैन नहीं है, वो कोई और सुपरमैन है जोकर की वजह से वो बुरा बन गया है, कई सारी चीज़ें हुए हैं। सो आप ऐसे नहीं दिखा सकते उसे। और एक्चुअली मैंने खुद वो पिक्चर नहीं देखी है। हाँ मैंने पूरी वो पिक्चर नहीं देखी है क्योंकि कई सारी चीज़ें हैं मतलब मुझे नहीं पसंद आई और मुझे ज़्यादा कुछ उसमें अच्छा नहीं लगा। वैसे मैं जोकर पसंद करता हूँ बट जोकर की डेथ दिखाई उसमें, तो इसीलिए मैंने हट मुझे नहीं देखनी, मतलब ऐसे मैंने साइड कर दी वो मूवी। हाँ देखूंगा मैं, अभी ये हुआ जो उसकी वजह से ज़रूर देखूंगा मैं कि भाई ये पता करने के लिए कि भाई इसमें है क्या पूरा, सब समझूंगा सब कुछ। और फिर मैं Injustice पे भी एक वीडियो बनाऊंगा, मतलब Injustice के और वो कश्मीर के एकदम पूरा और अच्छे से समझ के और ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशंस के साथ जो अभी तक किसी ने नहीं दिए उस पे वीडियो बनाऊंगा। तो आप चैनल को Subscribe कर लीजिए और anti indian superman ना कहें, एंटी इंडियन Injustice movie कहें। हाँ? और वो एक एनिमेटेड मूवी है और Sudhir choudhary के जो DNA में उसे ऐसे दिखाया है कि वो कार्टून है और वो एक मतलब सिर्फ छोटे बच्चों के लिए है, बल्कि वो एक बच्चों के लिए तो वो है ही नहीं, वो पिक्चर बच्चों के लिए नहीं है, वो एक अडल्ट पिक्चर है, एटीन प्लस पिक्चर है। हाँ ठीक ही है, मतलब अब देखते हैं कि क्या होता है उसमें। अब इसके बारे में कोई नई अपडेट आई है और विवाद बढ़ेगा या कुछ होगा तो मैं वीडियो बना के आपको तुरंत सूचित कर दूंगा।